प्रधान मंत्य ने महान स्वतंत्रता सिनानी या रूरी सीताराम राजु की 125 वी जन्ती के उपलक्ष में साल भर चलने वाले समारों का किया शुबारम, शाम में डिस्टल भारत सप्ता का करेंगे शुबारम जारखन की पुर्वराजपाल और एंडिय की राश्पती पदक्यूमिद्वार द्रोपदी मुर्मू का जारखन दोरा एंडिय के सांसदोर विधायकों के साथ करेंगी बैठर केंद्रिय जल शक्ति और जनजाति राज्य मंत्री विशेश्वर टूडू जार्खन दौरे पर गड़वा में दिकारियों के साथ विकास कारियों की कर रहे समिक्षा भाजपा कारिकरताओं से भी मिले और मुख्य मंत्री हेवन सोरें धनबाद में 500 करोड रुपे से अधिकी योजनाओं का करेंगे शिला न्यास और उद्गाटन परिसंपति और न्युक्ति पत्रों का भी करेंगे वित्रण नमस्कार खबर जर्खन देख रहे हैं आप देश दुनिया और जर्खन की ताज़ा तरिन खबरों के साथ मैं हूँ अर्विन और अब समाचार विस्तार से प्रधानमंटर नरेंदर मोदी ने आज आंदर प्रदेश के भिमा वरम में महान स्वतंतरता से नानी अलूरी सिता राम राजू की 125 जन्ती समारोह का शुबारम किया मौटे पर प्रधानमंटर ने सिता राम राजू की 30 फूट की कांसे प्रतिमा का भी अनावरन किया आप लोग जाओ और ये स्वातन स्रु भारत के लिए पुन्रती की और बढ़ो फ्रगती की और चुनो ये हमें संकेट देता है स्टी अलूर शीता राम राजुजी का ये स्टाच्यू अभी ये समय आ गया जिसके लिए हम सब बहुत इंतजार कर रहे हैं स्री अलूर शीता राम राजुजी का विग्रह आविश्करन का समय आ गया है we are all witnessing the great history here today the unveiling of स्री अलूर शीता राम राजुजी स्टाच्यू स्री आदर्निय प्रदान मंत्री जी से हम request करते हैं स्री नरेंद्र मुदी जी की स्री अलूर शीता राम राजुजी का यहां की आदिवासी वीर गाथाए हम सभी को प्रेरणा से भर देती हैं जिस धर्ती की विरासत इतनी महान हो मैं आज उस धर्ती को नमन करके अपने आप को भागेशाली मानता हूं आंद्र राश्रों आज एक और देश आजादी के 75 साल का अम्रित महोत्सों मना रहा है तो साथ ही अलूरी सिता राम राजुगारू की 125 वी जेनती का अउसर भी है संयोग से इसी समय देश की आजादी के लिए हुई रंपा क्रांती के 100 साल भी पुरे हो रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आज गुजरात की गांधी नगर में डिस्टल भारत सप्ता का भी शुबारम करेंगे इस अवसर पर वे कई डिस्टल सुविधाओं की शुरुवात करेंगे इनका उदेश प्रध्योगी की तक लोगों की पहुँच बढ़ाना है जीवन यापन को भी सुगम बनाना है और स्टार्ट अप को मजभूती प्रधान करना है देश में प्रध्योगी की पहुच बढ़ाने और जीवन यापन को आसान बनाने के उद्देश से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी सोंबार को डिजिटल इंडिया वीक 2022 का गानिनगर में उद्खाटन करेंगे इसकी थीम नियू इंडिया के टेकेट को बढ़ावा देना है कायकरम के दोरान प्रधान मंत्री स्टार्ट अप को बढ़ावा देने के लिए सेवा अदाइगी को सुवेवस्थित करने के उद्देश से कई डिजिटल पहलों की भी शुरुआत करेंगे प्रधान मंत्री डिजिटल इंडिया भाषनी लॉंच करेंगे जो भारती भाषाओं में इंटरनेट और डिजिटल सेवाओं तक आसान पहुच को सक्षम करेंगी और इसमें आवाज अधारित पहुच भी शामिल होगी इससे भारती भाषाओं में कंटेंट निर्माण में मदद मिलेगी भारती भाषाओं के लिए AI आधारित भाषा प्रादुक्री की समाधानों के निर्माण में एक प्रमुख कारिब बहुभाशी डेटा सेट का निर्माण होगा प्रधान मंतरी डिजिटल इंडिया जेनेसिस यानी नववनमेशी स्टार्टप्स के लिए अगली पीड़ी का समर्थन एक राष्की गहन प्रोदिक्र की स्टार्टप प्लेटफॉर्म लॉंच करेंगे ताकि भारत के स्टर्दो और स्टर तीन शेहरों में सफल स्टार्टप की खोच की जा सके साथी इनका समर्थन वविकास किया जा सके और इन्हें सफल बनाया जा सके इस योजना के लिए कुल 4700 करोड रुपए के परिवय की परिकल्पना की गई है प्रधान मंतरी इंडिया स्टैक ग्लोबल कभी शुभारम करेंगे ग्लोबल पबलिक डिजटल गोड्स भंडार के लिए भारत की इस पेशकर्ष्ट से जनसंख्या के बड़े पैमाने पर डिजटल बदलाव पर योजनाओं के निर्मान के अगररी देश के रूप में भारत को स्थापित करने में मदद मिलेगी और ये भंडार अन्य देशों के लिए बहुत मदद गार साबित होगा जो ऐसे तकनीकी समाधानों की तलाश में हैं प्रधान मंतरी माई स्कीम का लोकारपन करेंगे ये एक सेवा खोजमंच है जो सरकारी योजनाओं तक पहुच की सुईधा प्रधान करता है इसका उद्देश एक जगा पर सभी जानकारी युक्त पोटल की पेशकर्श करना है जहां उप्योग करता उन योजनाओं को ढ़ून सकते हैं जिनके लिए वे पात्र हैं प्रधान मंत्री चिप्स टू स्टार्टप का एकरम के तहर समर्थन के पात्र तीस संस्थानों के पहले समूह की भी घोशना करेंगे C2S का एकरम का उत्देश, सनातक, परासनातक और अंसंधान स्थर पर सेमी कंड़क्टर चिप्स के डिजाइन के छेतर में विशेश रंबल को प्रशिक्षित करना और देश में सेमी कंड़क्टर डिजाइन में शामिल स्टार्टप के विकास के लिए उत्प्रेरक के रूप में कारे करना है भारती यूनिकॉन और स्टार्टप दोरा विक्सिट डिजिटल समाधानों को प्रदर्शित करने वाले 200 से अधिक स्टालों के साथ एक डिजिटल मिला भी आयुजित किया जा रहा है यह काई करम डिजिटल इंडिया की वर्षकार्ट बनाएगा और वैश्विक दर्शकों के लिए भारत के तकनीकी कोशल का प्रदर्शन करेगा डिजिटल सप्ताह में स्टार्टप और सरकार उद्योग और शिक्षा जगत के प्रमुक शक्सियतों की भागिदारी भी देखने को मिल रही है ब्यूर इंपूर्ट के साथ मेगना देव की रिपोर्ट डिडिनियोज जोर्खन की पूर्व राजपाल और इंडिये की राश्पदी पतकियों में द्वार द्रौबदी मुर्मु वाज रांची आएंगी विशेश विमान से रांची पहुंचने पर भाजपानेता उनका स्वागत करेंगे श्रीमदी मुर्मु का काफिला एरपोर्ट से होटल बेनार चानक के पहुंचेगी जहां वे इंडिये स्लांस दों और विधायकों के साथ बैठक करेंगी मुख्यमंद्रिय हमन सुरेण ने इंडिये की राश्पधी प्रद्कियों में द्वार और पूर्वराजपाल द्रौपदी मुर्मु के जहारखन दौरे का स्वागत किया है श्री जोरण ने अपने ट्वीट संदेश में काया है कि भगवान बिर्सागी पावन दर्ती पर श्रीमती मुर्मु का हर्दीक स्वागत है आदरण या द्रौपदी मुर्मु को हमारी ओर से अने कनिक शूप कामना है और जोहार जहारखन समय देशपर में पिछले कुछ दिनों से कोरोना संगर्मन का दायरा फिर से बढ़ता जा रहा है देश में पिछले 24 घंटे में कोविट के 16,135 नए मामले सामने आए हैं जबकि इस दौरान 13,958 लोग स्वस्थ भी हुए हैं देश में फिलाल कोरोना के 1,13,864 मामले सक्रिये हैं इधर जहारखन में भी कोरोना के दैनिक और सक्रिये मामलों में लगातार इजाफा होता जा रहा है पिछले 24 घंटे के दौरान 35 नए संक्रमितों की पुष्टी हुई जबकि 18 कोरोना वीरों इस बीमारी को हरा कर जिन्दगी की जंग जीती है राज में फिलाहाल कोरोना की 344 सक्रिये मामले शेश हैं जबकि रिकवरी रेट 98,97 शुन्य फिजदी हो गई है कोरोना के खिलाब जारी जंग में देश में टीका करन अभियान भी तेज गती से जारी है के अंद्रिये स्वास मंत्राले के अनुसार देश में अब तक 197 करोड 98 लाग से धी कोविड रूधी टीके लगाय जा जुके है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के आगामी 12 जुलाई को देवगर दौरे को लेकर उपयवग्त मन्जूनाद भजंत्री ने देवगर का निरिक्षन कर विधी विवस्ता और सुरक्षा विवस्ता का जाईजा लिया है इस दोरान विभीन कारियों का निरिक्षन करते हुए कारेकर मस्तल पर बन रहे पंडाल और मंच को लेकर भी अधिकारियों को आवश्य को मुची दिशा निर्देश दिया इधर गोड़ा के सांसेंदी शिकान दूभी ने गोड़ा वासियों को प्रदान मंतरी के आगमन को लेकर निमंध रनद दिया इस ग्राउंट में आएंगे और मैंने जो आपको कहा कि भव भी कारिक्रम होगा एतिहासिकारिक्रम होगा ना भूतो ना भविसिती ऐसा कारिक्रम नहीं हुआ होगा और प्रदारमंत्री जी के तौर पर इतनी बड़ी सौगात लेके मुझे नहीं लगता कि कोई प्रदारमंत्री जी पर जल शक्ति और जन जातिये मामलों के राज्यमंत्री विशेश्वर टूटू आज गड़वा में बिभीन कारेकरों में शामिल हो रहे हैं और विकास कारिय की उचस्तरिय समिक्षा भी कर रहे हैं श्री टूटू गड़वा दौरे के क्रम में भारतिय जनुता पार्टी के कारेकरताओं के साथ भी बैठक में शामिल हुए और कई दीशा निरिदेश भी दिये पांच जुलाई को वे रांची से दिल्ली के लिए रवाना होंगे मुख्यमंत्री हमन सुरेन आज धनबाद जाएंगे श्री सोरेन धनबाद के गोल्फ ग्राउंड में आविजीत समारू में पांच सो करोड रुपे से अधीक की युजनाओं का श्रीला नियास अरुद घाडन करेंगे इस मौके पर करोड़ो रुपे की परिसंपतियों और न्योकती पत्र का भी वित्रण करेंगे राजी के संसदिय कारिमंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि 19 जुलाई से 4 अगस तक विरानसभा के मौनसुन सत्र के लिए राजी सरकार प्रस्ताव ने दिया है कैबिनेट की मंजूरी के बाद ये राजपाल को भेज दिया जाएगा उन्होंने कहा कि मौनसुन सत्र का भरपूर सदुप्योग हो इसके लिए वे विपक्ष का सहीयोग मांगेंगे उन्होंने का कि पंचाय चुनाओं की वज़े से ग्रामर शित्रों में आचार सहीता लगी हुई थी इससे दो महिने तक विकास कारे प्रभावित हुए और अब बारिश का समय आ गया है विदायकों के शित्र में कई ऐसे काम हैं जो काफी जरूरी हैं ऐसे में यह आवश्यक है कि विदानसभा का मौनसुन सत्र बेहतर तरीके से चले हैं राजी के मांडर विदानसभा उप्चुनाओं से निर्वाचित हुई शिल्पी नेहात्र की आज विदानसभा सदस्य की सदस्यता लेंगी उन्हें विदानसभा भवन में स्पीकर रविंदर नात महतु अपने कार्याले कक्ष में शपत दिलाएंगे आज कठल दिवस है प्रतेक वर्ष चार जुलाई को कठल दिवस मनाया जाता है उष्ण कटिवंदिये फल, मंगलादेश और श्रिलंका का राश्टिये फल कठल है साथी तामिलांडू और केरल का राज्ये फल भी है कठल में विटामिन और एंटी आक्सिडेंट भी पाया जाता है जो इसे किसी भी आहार में स्वस्त जोड़ देता है राजदानी राची सेथ राज़ भर में आगामी साथ जुलाई तक तेज बारिश और वजरपात होने की समभावना है राची स्थित मौसम विज्यान केंदर नई से लेकर चेतावनी भी जानी की है विभाग के नुसार इस दोरान दिन के अधिकतम तापमान में भी गिरावट होने की समभावना है मौसम विज्यानी का विशेक आनन्द ने बताया है कि आज से साथ जुलाई तक राज़े के विभिन हिस्तों में बारिश की प्रभल समभावना है और अब कुछ खबरें राज़े के विभिन जिलों से मन्रेगा आयुक्द राज़ेश्वरी बी ने सभी उप विकास आयुक्तों को मन्रेगा के तहट किये जा रहे कारियों में तेजी लाने का निर्देश दिया है वेब कास्ट के जरिये विडियो कॉन्फरेंसिंग में उन्होंने सभी डिडिसी को असपच निर्देश दिया कि मन्रेगा योजना के काम में कोता ही न की जाए इसके साथ ही उन्होंने बीरसा हरित ग्राम योजना के तहट अधिक से अधिक पौदा लगाने का भी निर्देश दिया जमशेतपूर के जुक सलाई शितर में बन रहे रेलवे ओवर वरीज के पुना अधर में लटक जाने के कारणों का जायजा लेने स्वम स्वास्त मंत्री बनना गुपता मौके पर पहुंचे उन्होंने सम्मंधित इंजीनियर और ठीकेदार को बुला कर विलम होने का कारण जाना और निर्मान कारे में तेजी लाने का निर्देश भी मौके पर दिया भारतिय जन्ता पार्टी के पुरू प्रदेश अध्यक्ष तथा राइट से लिमिटेट के स्वत्तन्त निदेशक डॉक्टर दिनेशानन गुस्वामी के प्रयासों से पूरवी सीमुम के बहरा गोडा प्रखंड के पांचाडो गाउं में विशाल स्वास्त शिविर संपन हुआ जमशित्पूर तथा असपास के आठ वर्य डॉक्टरों के द्वारा 692 मरीजों का स्वास जांच किया गया तथा चिकित्सकिये सला भी प्रदान किया गया विश्व परसित स्रावनी मेला 14 जुलाई से शुरू होने जा रहा है और इसे लेकर तैयारियां भी शुरू हो गई है जहरकंड और बिहार सरकार के अपसरों करमचारियों ने मोर्चा अभी सही सम्हाल लिया है इस वर्ष हर रोज एक लाग से डेड़ लाग शरधालूं के देवगर पहुंचने की संभावना है इस हिसाब से एक महीने तक चलने वाले इस मेले में लगबग 50 लाग शरधालूं देवगर पहुंचेंगे बोकारू पुलिस ने इंडियन बैंक डकैती कांड में शामिल एकन्य को ख्यात अपराधी उमेश महतो उर्फगदर को गिरफ पनबिजली परियोजना सिकिद्री हाइडल की दोनों यूनिट से बिजली का उत्पादन शुरू हो गया है इससे 105 मेगावाट बिजली की आपूर्ती हो रही है हालाकि सिकिद्री हाइडल की दोनों यूनिटों की शमता 130 मेगावाट की है सिकिद्री हाइडल से पी कावर मे बिजली की आपूर्ती की जाएगी जमशितपूर के परसूडी थाना अंतरगत की ताड़ी गडियान पट्टी में जुवा खिलने से मना करने पर युवक को अपराधियों ने गोली मार दी इस घटना में युवक बाल बाल बच गया गोली इुवक के दाएं कनपटी को छू कर निकल गई वहीं घटनास्थल से पुलिस ने खोखा बरामत किया है पुरु विधायक अर्विन सिंग के रिष्टिदार और ठीकेदार कनहया सिंग हत्याकान के चार दिन बीद जाने के बावजूद भी हत्यारों का सुराग लगाने में पुलिस नाकाम रही है इसके खेला पुरु मुख्यमंत्री मधु कोडा ने आदित्यपूर में बैठक की और पुलिस प्रशासन की अल्टीमेटम देते हुए अपराधियों की गिरपतारी नहीं होने पर सलक पर उतरने की भी चेताओं नी दी केंद्रिय ग्रामण विकास सचिव एनन सिन्हा जारखंड के दोरे पर हैं केंद्रिय सचिव आज लोहरदगा जिले का भ्रमन करेंगे और देश शाम तक वापस नई दिल्ली फ्लाइट से वापस लोटेंगे शिर सिन्हा लोहरदगा जिले में ग्रामण विकास विभाग के तहट संचालित विभिन योजनाओं की समिक्षा भी अधिकारियों के साथ करेंगे जरकन परदेश वैसे मोर्चा के द्वारा रामगय रोटरी कलब में चिंतन शिवीर सा सम्मान समारों का आयोजन किया गया इस समिलन में नोडिरवाचीत पंचायत प्रतनिधियों को भी सम्मानित किया गया साती समाज के विभिन मुद्दों को लेकर संघर्ष की बाद भी मोर्चाने कही है और आई अब देखते हैं स्वतंतुरता संग्राम में कितना खास है आज का दिन आज की कड़ी में हम आध्यात्मिक और राष्ट्रभादी चिन तक स्वामी विवेका नंद को श्रधान चले अर्पित कर रहे हैं उनका देहांत चार जुलाई 1902 को हुआ था भारतिय और पास्चात्य संस्कृति के बारे में उनके व्यापक ज्यान के साथ साथ उनकी गहरी आध्यात्मिक अंतरद्रिष्टी और मनुष्य के बारे में व्यापक साहन भूती ने विवेका नंद को अपने संपर्क में आए पूरे विश्व के मनुष्यों को प्रभावित करने की शक्ति प्रदान की अठारा सो तिरानवे में शिकागो में आयोजित धर्म संसद में स्वामी विवेका नंद ने भारत और इसकी सांस्कृतिक धरुहर का प्रतिने धित्व किया भारत की आध्यात्मिक संस्कृति विशेश रूप से वेदांत दर्शन की व्याख्या के मिशन के माध्यम से स्वामी विवेका नंद ने भारत की राष्टिये चेतना को प्रेरिद किया उन्होंने वेदान्त दर्शन की तरक युक्त और मानवे शिक्षा के माध्यम से धार्मिक जीतना को सम्रिदि किया उनका मिशन राष्ट्रिय और अंतराष्ट्रिय दोनों के लिए था मानवता प्रेमी स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की 49 वर्ष के संख्षित जीवनकाल में स्वामी विवेकानंद ने चार शास्त्रिय ग्रंथों की रचना की ये हैं ग्यानयोग, भक्तियोग, कर्मयोग और राजयोग आज हम गांधिवादी स्वाधीनिता सेनाने पेंगली वेंकईया को भी श्रधानचली अर्पित कर रहे हैं उनका निधन 4 जुलाई 1963 को हुआ था भारत का राष्ट्रेय ध्वज उनकी डिजाइन पर आधारित है पेंगली ने सबसे पहले 1921 में उसे महात्मा गांधी के समक्ष प्रस्थ किया था पेंगली वेंकईया का जन्म 2 अगस्त 1876 को आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिली में हुआ था वे अफ्रिका में आंगल बोयर युद्ध के दोरान दक्षण अफ्रिका में ब्रिटिश सेना में थे वहाँ पहली बार महात्मा गांधी से उनकी मुलाकात हुई उस समय पिंगली मात्र 19 वर्ष के थे पिंगली एक बार फिर विजयवाडा में गांधी जी से मिले और उन्हें ध्वज के विविध डिजाइन के साथ अपना प्रकाशन दिखाया राश्ट्रिय ध्वज की आवश्चता अनुभव करते हुए गांधी जी ने पिंगली से नया ध्वज बनाने को कहा उन्होंने नया ध्वज 1921 में कॉंग्रेस की राश्ट्रिय अधिवेशन में प्रस्तुत करने का निर्देश भी दिया आरंभु में वेंकया ने लाल और हरे रंग ही उप्योग किये लेकिन बाद में केसरिया रंग और बीच में चर्खा तथा सफेद रंग का उप्योग किया गया इस ध्वज को 1931 में भारतिय राश्ट्रिय कॉंग्रेस के अधिवेशन में आधिकारिक रूप से अपनाया गया भारत सरकार ने उनके स्पृति में 2009 में डाक टिकेट जारी किया 2015 में आकाश्वानी के विजेवणा केंद्र का नाम पिंगली वेंकया कर दिया गया इस महान राश्टवादी पिंगली वेंकया को हमारा शत्षत नमन आज हम स्वतंद्रता सेनानी हेमंत कुमार नायक का भी स्मरण कर रहे हैं उनका निधन 4 जुलाई 1932 को हुआ था बंगाल के मेदिनीपूर के निवासी हेमंत 4 जुलाई 1932 को अखिल भारतिय कैदी दिवस वनाने के लिए अपने ग्रिह नगर में आयोजित जनसभा में शामिल हुए आधिकारियों की अनुमती की बावजूद पुलिस ने बलपूरवक जनसभा को अवैध खोशित कर दिया और उसे तितर बितर करने का प्रयास किया जब लोगों ने तितर बितर होने से मना कर दिया तो पुलिस ने गोली बारी शुरू कर दी वहां शहीद होने वालों में हेमंद कुमार नायक भी शामिल थे करनाटा की सिनी शेटी ने मिस इंडिया 2022 का खिताब जित लिया है रूबल शेखावत और शिनाता चोहान रन अप रही है वही राजस्तान की रूबल शेखावत फर्स्ट रन अप बनी है और उट्टपिदेश की शिनाता चोहान को सिकेंड रन अरप घोशित किया गया है बर्मिंगम के एजबेस्टन में इंग्लैंड के साथ पांच में टेस्ट मैच के तीसरे दिन कल भारत ने 257 रन की बढ़त बनाई पाप्त होने तक भारते टीम ने अपनी दूसरी पारी में 45 ओवर में तीन विकेट्ट होकर 125 रन बना लिये इसे पहले भारत ने अपनी पहली पारी में 416 रन बनाए थे और इंग्लैंड को पहली पारी में 284 रन पर समेट दिया था विशोगप मेला होकी के पूल वी में कल भारत और इंग्लैंड का मैच एके गोल से बराबरी पर रहा एक से बराबरी पर रहा नीदिलन के MS टिविलन में खेले गए इस रोमाचक मुकाबले में पहला गोल आटवे मिनिट में इंग्लैंड की तरफ से इसाबेल पीटर ने किया इसके बाद 27 बिर्ट में भारत की तरफ से वंदना काटारिया ने गोल दाग कर मुकाबले को बराबरी पर ला दिया इसके बाद दोनों ही टीमें मुकाबले के आखरी तक जीत के लिए संघर्ष करती दिखी लेकिन किसी को भी सफलता नहीं मिली इस मैच के बाद दोनों टीमों को एक-एक अंक मिले हैं भारत का अगला मुकाबला चीन के साथ पांच जुलाई को होगा वह इंगलेंड की टीम उसी दिन न्यूजिलेंड से भिड़ेगी हेरिटेज वॉक में आज हम आपको गांधर प्रदेश में इस्तीत राष्टी उद्ध्यान की चलिए सेर कराते हैं की हेरिए अमझ आपको थैंडलें आपको प्रदेश राष्टी जा आपको ऑपक्तर राष्टी इसन आपकोज एका वह एक अवह सा उ जापको पर लिखरलेंगों। हिएल खूटी जिले में जल संग्रक्षन और संचन को लेकर नूठी मुहिम चलाई जा रही है क्या है मुहिम आभी देखे जारकंड के नक्सल प्रभावित खूटी जिले में जल संचैन और जल संग्रक्षन के लिए एक अनूठी मुहिम चलाई जा रही है पूरे जिले में सेवा, वेलफेर, सोसाइटी और शेतर की गरामसभाओं के जरिए अलग अलग गाओं में गरामियों के श्रमदान से दो साल के अंदर दो सो से अधिक बोरीबान बनाए गए हैं अब तक खूटी जिले में हम लोग पिछले दो सालों में 200 से ज़्यादा बोरीबान बना चुके हैं और जिसमें 10,000 से ज़्यादा ग्रामियों स्रमदान कर चुके हैं अब गाओं के लोग खुद जागरूख हो गए हैं कई जगों पर स्वयम से भी लोग बोरीबान बनाने लगे हैं खूटी जिले में वैसे तो बरसाथ के समय अच्छी बारिश होती है लेकिन पठारी इलाका होने की कारण वर्षा जल बहकर बरबाद हो जाता है जिले में बड़े पैमाने पर इस तरह के सीरियल बोरीबान बनाने से जल संचेन और जल संदक्षन के कारे को नया आयाम मिला है जिससे गर्मी के मौसम में भी इलाके का जलस्तर बढ़ने लगा है और हर्याली चाने लगी है पूरी बान्द कर रहे हैं, गर्मी में पूरा पूरा सुख जया रहा है, जहना की तरब नहीं जया रहा है बहुत सारे प्लेटक आता है ऐसे ही घुर जाता है इसलिए बोरी बांद कर रहे हैं जिसमें हम लोग पानी बचा सकते हैं इसमें हम लोग पूरे गाओं वाले लोग लगे हुए हैं बूरी बांद बनाने में श्रमदान करने वाले अस्थानी गरामेडों का भी मानना है कि जल धाराओं की सुन्दता और बेहतर कल के लिए जल संचेयन और जल सनक्षन लाजमी है जगा जगा पर बोरी बांद बनाया है जिससे तीन चार फायदे होते हैं पहला फायदा तो यह है कि जो पानी का जल सतर नीचे तम चलता जा रहा था उसको पानी का जल सतर रुकने में थोड़ी सा असानी हुई है दूसरा है कि जो बालों को कटाओं बहुत तेजी से हो रहा था बाज सी समय पे भी या अबद खनम के मादम से उसके लिए लोग के अंदर जाग रुखता आई है उसको भी हम लोग रोक दिया है अच्छे पूरी तरीके से बंद कर दिया है तुसरा है कि चुकि पानी रुखन करने लगा है तो जल स्तर भी अप ध्रिद्री इंक्रीश करने लगा है वहाँ पे जो अगर हम पांच पीट या छे पीट का बोरी बात बनाते हैं छे फिट लंबा उचाई का तो एक अच्छा है मांट पानी का वहाँ पे सर्भाइब करने लगता है जिसको हम लोग खेती मे खूटी में ग्रामिडों ने श्रमदान से सीरियल बोरी बान की नई आउधाना धरातल पर उतार कर पूरे इलाके में जल संकट का काफी हद तक समाधान किया है जिसे यहां की तस्वीर और तक्दीर दोनों बदलनी शुरू हो गई है यह पंचगा के पास बनई नदी है तो साल पहले तक यह नदी पूरी तरह से सुख गई है लेकिन इस तरह के बोरी बान यहां पर बनने के बाद आप देख सकते हैं कि पानी की कितनी कल-कल आवाज आपको सुनाई दे रही है तो निश्ची तोर पर बोरी बान का यह अधर हुआ है कि आसपास के इलाके में सैकड़ो एकर जमीन पर खेती भी हो रही है और जो लोग पानी की वज़ए से यहां से पलायन कर रहे हैं तो पलायन भी रुख गया है अपने सेयोगी जोचना के साथ मैं दिवाकतमाद, दूरदर्शन समाचार, पंचगार, पूटी दूरदर्शन जहारखंड पर पलपल की खबरों से जुड़े रहने के लिए आप हमारे सोशल मेडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर, फेस्बुक और यूटूब से भी जोड़ सकते हैं क्योंकि खबरों से जितना बाखबर रहना जरूरी है उससे जादा जरूरी है स्टाटिक संतुलित और निश्पक्च समाचार हमारा ट्विटर हैंडल है डीडी न्यूज जहारखंड और फेस्बुक पेज है आरेन यू डीडी के आप हमें यूटूब चैनल जहारखंड डीडी न्यूज पर भी देख और सुन सकते हैं निव्ज गुलेटिन के अंद में मुख्य समाचार एक बार फिर प्रधान मंद्री ने महान स्वतन्प्ता सेनानी अलूरी सीताराम राजू की एक सो पचीसवी जन्ती के उपलक्ष में साल भर चलने वाले समारों का प्याश शुबारम शामे डिस्टल भारत सब्ता का करेंगे शुबारम जहरखन के पुर्व राजपाल और एंडिये के राश्वरी पद्यूमी द्वार द्रोब्री मुर्मू का जहरखन दोरा एंडिये के जांसदोर विधायकों के साथ करेंगी बैठर केंद्रिय जल्शक्ति और जन जातिये राज्यमंत्री विश्ष्ष्वर तूडू जहरखन दोरे पर गड़वा में दिखारियों के साथ विकासकारियों भी कर रहें समिक्षा बाजपा कारिकताओं से भी मिलें और मुख्यमंद्री हैमन सुरिन धनबाद में 500 करोड रूपे स्यदी की युजनाओं का करेंगे श्रिला न्यास और उद्धाटन परिसंपति और नियुक्ति पत्रों का भी करेंगे वित्रा